शान्ती आज की तारीक है 18.12.2022 आज बाबा की अव्यक्त मुरली है जो कि बाबा के द्वारा 18.1993 में चलाई गई थी आज की मुरली का शीर शक है ब्रामण जीवन का श्वास सदा उमंग और उत्सहा आज तिरमूर्ती शिब बाप सर्व बच्चों को बिशेश त्री संबंद से देख रहे हैं सबसे पहला प्यारा संबंद है सर्व प्राप्तियों के मालिक वारिस हो वारिस के रूप में वारिस के साथ इश्वरिय विध्यार्थी हो साथ साथ हर कदम में फॉलो करने वाले सत गुरू के प्यारे हो तिरमूर्ती शिब बाप बच्चों के भी ये तीन संबंद बिशेश रूप में देख रहे हैं बैसे तो सर्व संबंध निवहने की अनुभवी आत्माय हो लेकिन बावा आज हम बच्चों के तीन तरह के संबंध देख रहे हैं ये तीन संबंध सभी को प्यारे हैं अब ये तीन एक तो बारिज इश्वर ये विद्यारती दूसरा बाबा कहते हैं फॉलो करने वाले सत्गुरू के प्यारे तो बाबा कहते हैं तीनों संबंद सभी को प्यारे हैं आज विशेश तिर्मूती शिवजयनती मनाने के उमंग से सभी भाग भाग कर मधुवन पहुच गए थे बाबा कहते हैं बच्चे मधुवन पहुच कह दोनों काम करने आए हो जब नाम ही है शिब जैन्ती वा शिब रादरी तो तिर्मूर्ती क्या सिद्ध करता है प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा क्या करते हैं आप ब्रह्मणों की रचना रचते हैं उन्हों की फिर पालना होती है तो तिर्मूर्ती शब्द सिद्ध करता है कि अकेला बाबा क्या करेगा तो आप सब बच्चों के साथ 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 आप सब बच्चे वावा के साथ हो इसलिए बाप की जयानती तो आत्लोंग बचकों कें इस डायमंड जयंती की, पदमा पदम गुणा मुवारकते रहे हैं और सुझ व Вамन महिंत करते हैrek ही देखेटों जैंति weli stocks वी अग्लabyte जायन सब्वेबस केंद न extremely narrow बाप के पास पहुच गए और अभी भी कई बच्चे दिल से मुबारक के गीत गा रहे हैं चाहें दूर हैं चाहें सम्मुक हैं दूर बालों के भी मुबारक के गीत कानों में सुनाई दे रहे हैं रिटर्न में बाप दादा भी देश विदेश के सर्व बच्चों को पदमा पदम बधाईयां दे रहे हैं रिटर्न में बाबा कहते हैं बाप दादा भी बाबा कोई पास बहुत सारे बच्चों ने गिफ्ट दिये तो बावा कहते हैं बावा ने भी रिटर्न में बच्चों को देश विदेश के बच्चों को पदमा पदम बदाईयां दी ये तो सभी बच्चे जानते ही हो कि ब्रामण जीवन में कोई भी उस्सम मनाना अतार्त सदा उमंग उस्सा भरी जीवन बनाना ब्रामड की अलोकिक डिक्षनरी में बनाने का अर्थ है बनना तो सिर्फ आज उसम मनाएंगे या सदा उमंग उसा भरी जीवन को ऐसे ही जीएंगे ऐसा नहीं कि एक दिन ब्रामड के लिए संगम्युग है ही उमंग उसा भरा जैसे इस इस्तूल शरीर में श्वास है तो जीवन है अगर श्वास खतम हो गया तो जीवन क्या होगी खतम ऐसे ब्रामड जीवन का श्वास है सदा उमंग और उसा ब्रामड जीवन में हर सेकंड उमंग उसा नहीं तो ब्रामड जीवन नहीं श्वांस की गती भी नॉर्मल होनी चाहिए अगर श्वांस की गती बहुत तेज हो जाए तो भी जीवन जैसे यथार्थ नहीं और स्लो हो जाए तो भी जीवन सही नहीं कहा जाएगा हाई प्रशर हो जाए या लो सद्वाटर हो जाता है लो जाता है ले अब दूर घर के OSHA रूद जैवन को अच्छी तरह सजियां ऑनी मना जाएं क्यर्ण जाता है लो प्रशर हो जाता है तो इसको नौर्मल जीवन नहीं काता है तो यहां भी चेक करो अब आवे यहां पर एक्जांपल देखे हम सब बच्चों को चेक करा रहे हैं यहां भी चेक करो कि मुझ ब्रामर जीवन के उमंक अच्साह की गति नॉर्मल है या कभी बहुत fast कभी बहुत slow हो जाती है एक रस रहती है या नहीं एक रस होनी चाहिए ना कभी बहुत कभी कम ये तो अच्छा नहीं इसी लिए संगम की हर घड़ी उस सब हैं यह तो विशेश मनोरंजन के लिए मनाते हैं क्योंकि ब्रामर जीवन में कहां जाकर मनोरंजन मनाएंगे यहां ही तो मनाएंगे ना कहां विशेश सागर के किनारे पर बगीचे या किलब में तो नहीं जाएंगे हम सब ब्रामर बच्चों कमर उरंजन कहां हैं हमारे बावा के साथ हैं यहां ही सागर का किनारा भी है बगीचा भी है तो किलब भी है यह ब्रामर की किलब अच्छी ह तो ब्रामण जीवन का श्वास है उमंग उसा श्वास की गती ठीक है ना कि कभी उचे उपर हो जाती है अब बाबा हम सबसे पूछते हैं चेक करो कि तुम्हारे श्वास की गती ठीक है कि कभी नीचे उपर भी हो जाती है बाप दादा हर एक बच्चे को चेक करते रहते हैं ये कान में लगा कर चेक नहीं करना पड़ता है। बाबा कहते हैं ना कान में लगा कर चेक नहीं करते हैं। बावा तो हम बच्चों की शुआस की गती ऐसे ही चैक करते हैं आज कर दो साइंस ने भी सब आटोमेटिक निकाला हैं तो शिव जयनती पर शिव रात्री दोनों के रहस को अच्छी तरह से जान गए हो दोनों ही रहस स्वैम भी जान गए हो और दूसरों को भी इस परस्ट सकते हैं क्योंकि बाप की जयनती के साथ आपकी भी है अपनी बर्थडेज अपने जनम दिन का रहस तो सुना सकते हो ना कि हमारा जनम कैसे बाबा की जयनती के साथ आपकी जयनती जैसे बाबा की बने वैसे हमारा नया जनम हुआ तो बाबा कहते हैं अपने जनम दिन का रहस साल ब्रत ररकते हैं और हैरा आप क्या करते हो भंब भावा को खाले करते हैं कि right k3 के लिए के के लिए व SG जीवन के लिए एक बार ब्रत धारड करते हैं बार भार नहीं करना पड़ता हम एक बार ब्रत धारड कर लिया और भगत लोग क्या करते हैं आज उसका ब्रत आज उसका ब्रत बाबा कहते हैं तो ब्रामण बच्चों ने एक बार ब्रत धारण कर लिया उन्हों को हर साल ब्रत रखना पड़ता है सभी ब्रामण आत्मावने जनम लेते ही ये ब्रत ले लिया कि हम सदा बाप समान संपन और संपूरण रहेंगे आप सब ब्रामण बच्चों ने ब्रत लिया लेना है और हर दिन लेना है कि हम सदा बाप समान संपन और संपूरण रहेंगे ये पक्का ब्रत लिया है या थोड़ा कच्चा जब आत्मा और परमात्मा का संबंद अभिनाशी है तो ब्रत भी अभिनाशी है ना दुनिया बाले सिर्फ खान पान का ब्रत रखते हैं इससे भी क्या सिद्ध होता है आपने ब्रामण जीवन में सदा के लिए खान पान का भी ब्रत लिया है कि ये फिरी है खाना पाना जो भी चाहें खालो बावा कहते हैं आपने ब्रामण जीवन में खान पान का ब्रत लिया है कि ऐसा तो नहीं कुछ भी खालो पक्का ब्रत है ना, कभी कभी ठक जाओ तो ब्रत तोड़ दो कभी टाइम ने मिला तो क्या बनाएं कुछ भी मंगा कर खा लें ऐसा तो नहीं है, थोड़ा थोड़ा धीला करते हो देखो, आपके भक्त ब्रत रख रहे हैं चाहें साल में एक बार भी ब्रत रखते हैं लेकिन मर्यादा को पालन तो कर रहना तो जब आपके भक्त ब्रत में पक्के हैं तो आप कितने पक्के हो, पक्के हो बाबा हम सब बच्चों से पूछ रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि कभी कुछ मंगा के खा लिया, या कभी बाहर का खा लिया जो बाबा की श्रीमत है, उस पे चलते हैं न सब बच्चे तो बाबा पूछते हैं, आप सब पक्के हो ना कभी कभी थोड़ा ढीला कर देते हो, तो चलो कल भोग लगा देंगे, आज नहीं लगाते ये भी आप बाहरामन आत्माओं के जीवन के बेहत के ब्रत के यादगार बने हुए है ऐसा तो नहीं बाबा पूछते हैं कि बाबा को बिना भोग लगाए कुछ खा लेते हो कि आज नहीं लगाया तो कल लगा लेंगे, ऐसा तो नहीं करते हो तो बावा करते हैं ये भी आप ब्रामण आत्मों के जीवन के बेहद के ब्रत के यादगार बने हुए है बिशेश इस दिन पवित्रता का भी ब्रत रखते हैं एक पवित्रता का ब्रत रखते हैं दूसरा खानपान का ब्रत रखते हैं तीसरा सारा दिन किसी भी को भी किसी प्रकार का दुखिया दुखा नहीं देंगे ये भी ब्रत रखते हैं लेकिन आपका इस ब्रामण जीवन का ब्रत बेहद का है उन्हों का तो एक दिन का है पवितरता का ब्रत तो ब्रामण जनम से ही धारण कर लिया है ना अब बाबा पू कर लिया है बवावा बच्छों से पूस्तें न offer लेकिन पाचों ही बिकारों पर विजये हो इसको कहते हैं पुष्प meat लुए ब्रहजम मेंचर ही नहीं ब्वावा कहते हैं पांच विकारों काम पर क्रोध मोहों लोब एंकार इस सब पर जब आप बजय प्राप्त करते हो इसको कहते हैं पवित्रता का ब्रत तो सोचों की पवित्रता की ब्रत में कहां तक सफल हुए हैं जैसे ब्रह्मिचर अथार्थ काम महाशत्रू को जीतने के लिए विशेश अटेंशन में रहते हो ऐसे ही और भी चार साथी जो काम महाशत्रू के हैं उनका भी इतना ही अटेंशन रहता है न कि उसके लिए छुट्टी है कि थोड़ा थोड़ा भल क्रोध कर लो चुट्टी है ये नहीं लेकिन आपने अपने आपको चुट्टी दे दी है बाबा कहते हैं जैसे काम विकार है न तो उसके चार साथी है क्रोध महलो बहेंकार तो बाबा कहते हैं ऐसा तो नहीं थोड़ा भात कर लो उसके लिए आपने अपने मन को समझा लिया है कि काम पर विजय प्राप्त कर ली लेकिन थोड़ा क्रोध तो कर सकते हैं तो बाबा कहते हैं इसकी भी छुटी नहीं है लेकिन आप अपने आपको छुटी दे रेते हो देखा गया है कि क्रोध के बाल बच्चे जो हैं उनको छुटी दे दी हैं क्रोध महाभूत को तो भगाया है लेकि उसके जो बाल बच्चे हैं उनसे थोड़ी प्रीत अभी भी रखी है जैसे छोटे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं तो ये क्रोध के छोटे बच्चे कभी कभी प्यारे लगते हैं ब्रत अथात संपूल पवित्रता का ब्रत कई बच्चे बहुत अच्छी अच्छी बात सुनाते हैं कहते हैं क्रूद ऐया नहीं बाबा लेकिन क्रूद दिला दिला दिया मेरे को ऐ आया लेकिन दूसरा दिलाता है तो बहुत मज़े की बाब दादा भी कहते हैं अच्छा तुमको माफ कर दिया बाबा कितने प्यार से हम को इस सब बाते समझाते हैं बाबा क्या कहते हैं बच्चों से बाबा ना हमारा पिता है पर मातमा है वो सब बच्चों को बहुत अच्छी रीती जानता है तो बाबा का कहते हैं अच्छा हमने तुमको माफ कर दिया बच्चे अपनी सफाई जब देते हैं तो बाबा भी हमसे क्या कहता है अच्छा ठीक है हमने आपको माफ कर दिया लेकिन आगे फिर नहीं करना फिर बावा यहां पर करता है लेकिन आगे फिर इस गलती को नहीं करना शिब रात्री का अर्थ ही है अंदकार मिटाए प्रकाश लेने बाली रात्री मास्टर ग्यान सूर प्रगट होना यह है शिब रात्री आप भी मास्टर ग्यान सूर्वन बिश्व में अंधकार को मिटाए रोश्णी देने वाले हो जो बिश्व को रोश्णी देने वाला है बैस सयम क्या होगा सयम अंधकार में तो नहीं होगा न दीपक के माफिक तो नहीं हो अब कहते हैं दीपक के माफिक तो नहीं हो कि दीपक के नीचे अंध्यारा होता है उपर रोशनी होती है आप मास्टर ग्यान सूरे हो आप कौन हो मास्टर ग्यान सूरे हो तो मास्टर ग्यान सूर स्वयम भी प्रकाश सरूप है लाइट माइट रूप है और दूसरों को भी लाइट माइट देने वाले है जहां सदा रोश्णी होती है बहां अंधकार का सवाल ही नहीं अंदकार होई नहीं सकता तो संपूर्ण पवित्रता अथार्थ रोश्नी अंदकार मिटाने वाली आत्माओं के पास अंदकार रह नहीं सकता रह सकता है आ सकता है बाबा बच्चों से पूछते क्या जो खुद अंदकार मिटाने वाली आत्माओं है उनके पास तो अंधकार रहे नहीं सकता चलो रहे नहीं लेकिन आकर चला जाए यह हो सकता है क्या अगर किसी भी विकार का अंश है तो उसको रोशनी कहेंगे या अंधकार कहेंगे अगर थोड़ा सा भी विकार का अंश है तो बाबा कहते हैं उसको रोशनी कहेंगे या अंध कार कहेंगे अंधिकार खतम हो गया है ना शिबरात्री का चत्रवी दिखाते हो उसमें क्या दिखाते हो अंधिकार भाग रहा है कि थोड़ा थोड़ा रहे गया इस शिबरात्री पर विशेश क्या करेंगे कुछ करेंगे या सिर्फ जंडा लहराएंगे जैसे सदा प्रतिग् प्रतिग्या का अर्थ ही है जान चली जाए लेकिन प्रतिग्या ना जाए बावा ने पहले भी हमको सुनाया है कि प्रतिग्या का अर्थ क्या है जान चली जाए लेकिन प्रतिग्या ना जाए कुछ भी तयाग करना पड़े कुछ भी सुनाना पड़े लेकिन प्रतिग्या ना बावा कहते हैं कुछ भी त्याग करना पड़े भल कोई आपको कितना सुनाएं लेकिन आपकी प्रितिग्या ना जाएं ऐसा नहीं कि जब कोई समस्या आ गई तब तक तो प्रितिग्या ठीक है अगर कोई समस्या आ गई तो समस्या शक्तिशाली हो जाए और प्रितिग्या उस बावा ने कहा नमस्तक पर लिख लेना है कहने से करने वाले उस समय तो शक्ति साली संकल्प करते हैं कहने से करने वाले में शक्ति तो रहती है लेकिन सर्व शक्तिया नहीं रहती जब मन से प्रतिग्या करते हो और किस से प्रतिग्या की? बाप से, तो बाप से मन से पृतिग्या करना अथार्थ, मन को मन बना भव भी बनाना, और मन मना भव का मंत्र सदा, किसी भी परिस्तिती में यत्र बन जाता है, लेकिन मन से करने से ये होगा, मन में आए कि मुझे ये करना नहीं है, अगर मन में ये संकल्प होता है, कि कोशिश करेंगे, करना तो है ही, बनता तो है ही, ऐसे नहीं करेंगे, तो क्या होगा, क्या करेंगे, इसलिए कर लो, इसको कहा जाता है, थोड़ी थोड़ी मजबूरी, बापा कहते हैं, क्या आता है, मन में ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, ज यह सोचेगा कि बाप ने कहा और हुआ ही पड़ा है निश्चे और सफलता में निश्चत होगा यह है फर्स नमबर की प्रतिग्या सेकेंड नमबर की प्रतिग्या है बनना तो है करना तो है ही पता नहीं कब हो जाए यह तो तो करना था तो ता हो गया ये तो तो करना था तोता हो गया बाबा कहते है तो ना करना तो है ये बाबा पता नहीं कब करेंगे तो बाबा कहते है इसको तोता हो गया बाब दादा के पास हर एक ने कितनी बार प्रतिग्या की उसकी सारी फाइल है अब बाबा पूरा हिसाब रखें हम सब बच्चों की क्या क्या प्रतिग्या की बाबा आज से क्रोथ नहीं करेंगे बाबा आज से ऐसा नहीं करेंगे तो बाबा ने न हमारी सारी फाइल बना के रखी हुई है अब बाबा कहते हैं सब की फाइल है फाइल तो बहुत बड़ी हो गई है अभी फाइल नहीं भरना है फाइनल करना है बाबा कहते हैं फाइल तो बहुत बड़ी हो गई है कि रोज प्रतिग्या करते हैं बच्चे और पीच-पीच में थोड़ी मजबूरी आती है कुछ परिस्तिति आती तो प्रिटिग्या टूट जाती है तो बाबा कहते अब फाइल नहीं करना है अब फाइनल करना है क्योंकि अब समय बहुत कम बचा है जब कोई बाप दादा को कहते हैं प्रतिग्या की चिटकी लिखाएं तो बाप दादा के सामने सारी फाइले आ जाती है अभी भी ऐसे करेंगे फाइल में कागज एड़ करेंगे की फाइनल की प्रतिग्या करेंगे अब बाबा बच्छों से पूछते हैं कि जो आपकी फाइल बनी है प्रतिग्या की उसमें एक आगज और एट करेंगे या फाइनल प्रतिग्या करेंगे प्रतिग्या कमजूर होने का एक ही कारण बाप दादा ने देखा है बहे एक शब्द भिन भिन रॉयल रूप में आता है और कमजूर करता है बहे एक शब्द ह body conscious का मैं यह मैं शब्द ही धोका देता है मैं यह समस्ता हूं मैं ही यह कर सकता हूं मैंने जो कहा वही ठीक है मैंने जो सोचा वही ठीक है तो यह जो मैं शब्द है यही धोका देता है तो भिन्न भिन्न रॉयल रूप में यह मैं पन की प्रतिग्या कमजोर करती है आखिर कमजोर होकरके दिल शिकस्त के शब्द सोसते हैं मैं इतना सहन नहीं कर सकता अपने को एक दम निर्मान कर दूँ इतना नहीं कर सकता इतनी समस्याइं पार नहीं कर सकते मुश्किल है यह मैपन कमजोर करता है बहुत अच्छे रॉयल रूप है अपनी लाइफ में देखो यही मैपन संसकार के रूप में कभी सुभाव के रूप में कभी भाव के रूप में कभी भावना के रूप में कभी बोल के रूप में संबंद संपर्क के रूप में और बहुत मीठे रूप में आता है शिब रात्री पर ये मैं मैं की बली चड़ जाती है भगत विचारों ने तो बकरी के मैं मैं करने बालों की बली चड़ाई है अब भगत होते हैं तो वो बकरी को चड़ाते हैं ना बली में तो बाबा कहते हैं भगत बिचारों ने तो बकरी के मैं मैं करने वालों की बकरी बली चड़ाई लेकिन है ये मैं मैं इसकी बली चड़ाओ कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं ही ऐसा हूँ माना एहम की बली चड़ाओ यादगार तो आप लोगों का और रूप में मना रहे हैं बली बढ़ चड़ चुके हैं या अभी थोड़ी मैपन की बली रह गई है अब बाबा बच्चों से पूछते हैं कि आप सब बली चड़ चुके हो माना ये मैपन हटा चुके हो बाबा बच्चों से बूछते हैं इसका क्या रिजल्ट है प्रतिग्या करनी है तो संपूर्ण प्रतिग्या करो जब बाबा से प्यार है तो प्यार में तो सब पास है कोई कहेगा बाब से 75% प्यार है 50% प्यार है प्यार के लिए ही सब कहेंगे 100% से ज़्यादा प्यार है बाब भी कहते हैं कि सभी प्यार करने वाले हैं इसमें पास है प्यार में त्याग क्या चीज है तो प्रतिग्या मन से करो और द्रण करो बार बार अपने आपको चेक करो कि प्रतिग्या पौवर्फुल है या परिक्षा पौवर्फुल है कोई ना कोई परिक्षा प्रतिग्या को कमजोर कर देती है डबल विदेशी तो बाइदा करने में होश्यार है ना तोड़ने में नहीं जोडने में होश्यार हो बाप दादा सभी डवल विदेशी बचों के भाग को देख हर्ष्ट होते हैं बाप को पहचान लिया यही सबसे बड़ी से बड़ी कमाल की है दूसरी कमाल बैराइटी ब्रक्च की डालियां होते हुए भी एक बाप के चंदन के ब्रक्च की डालियां बन गए अब एक ही ब्रक्ष की डालिया हो क्योंकि अब एक बावा को पैचान लिया तो बावा कहते हैं सबसे बड़ी कमाल है दूसरी बराइटी ब्रक्ष की डालिया हो भल किसी भी धरम की हो लेकिन एक बाप के चंदन के ब्रक्ष की डालिया बन गया अब एक ब्रक्षकी डालियां हो भिन्नता में भी एकता लाई देश भिन, भाषा भिन, कल्चर भिन है लेकिन सब अलग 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 देशों से आए हो अलग अलग भाषा है, अलग अलग languages है कल्चर अलग अलग है लेकिन आप लोगों ने इस सब को एकता मिलाया विन्नता को एकता मिलाया एक संग यूनिटी मिलाया अभी सब का कल्चर कौन सा है ब्रामर कल्चर है ये कभी नहीं कहना कि हमारा विदेश का कल्चर ऐसा कहता है ये भारत वासी कहें हमारे भारत का कल्चर ऐसा होता है ना भारत ना विदेश कौन सा कल्चर है हम सब बच्चों का ब्रामर कल्चर तो बावा हमको जाती से पाती से धरम से देश विदेश इन सुब चीजों से परहटा कर हम कौन है एक पिता की संतान है तो बावा कहते हैं ना तुमारा भारत का कल्चर ना विदेश का कौन सा कल्चर है हम सब ब्रामण वच्चे है तो भिनिता में एकता यही तो कमाल है और कमाल क्या की है बाप के बने तो सब परकार की अलग अलग रसम रिवाज दिन चर्या आदी सब मिला कर एक कर दी चाहें अमेरिका में हो चाहें लंदन में हो कहां भी हो लेकिन ब्रामणों की दिन चर्या एक ही है या अलग है बिदेश की दिन चर्या अलग हो भारत की अलग हो नहीं सब की एक है तो यह भिनिता का त्याग यह कमाल है तो बाबा कहते हैं समझा आप क्या क्या कमाल की है जैसे आप बाब के लिए गाते हो ना कि बाबा ने कमाल कर दी बाबा फिर बच्चों के लिए गाते हैं कि बच्चों ने भी कमाल कर दी कितनी बच्चों में एकता है कितना प्यार से बाबा जब अपने बच्चों को देखता है कि कितने प्यार से भल देश, विदेश के भल किस अलग धर्मों के भी हो भल अलग जाती पाती की हो लेकिन हम सब रामर बच्चे अपने आप कितना प्यार से एक दूसरे से मिलते हैं तो बाबा कहते हैं बाब जैसे आप बाबा से कहते हो ना बाबा आपने कमाल कर दी ऐसे बाबा भी हम बच्चों की कमाल के गीत गाते हैं बाप दादा देख रेक हर्शित होते हैं बहुत हर्शित होते हैं बाबा देख देख कर बाप हर्शित होते हैं और बच्चे खुशी में डांस करते हैं नासते हैं सेवा भी चारो और विदेश की देश की सुनते रहते हैं दोनों ही सेवा में रिस कर रहे हैं प्रोग्राम्स सभी अच्छे हुए हैं और आगे भी होते रहेंगे यह द्रण संकल्प यूज किया अथार्थ सफल किया जितना द्रण संकल्प को सफल करते जाएंगे उतनी सहज सफलता अनभब करते जाएंगे कभी ये नहीं सोचों की ये कैसे होगा कैसे के बजाए सोचों की ऐसे होगा संगम पर विशेश बरदान ही है असंभब को संभब करना तो कैसे शब्द आही नहीं सकता यह होना मुश्किल है नहीं निश्चे रखकर चलो कि यह हुआ पड़ा है सिर्फ प्रैक्टिकल में लाना है यह रिपीट होना है बना हुआ है बने हुए को बनाना अथार्थ रिपीट करना इसको कहा जाता है सहज सफलता का अधार द्रन संकल्ब के खजाने को सफल करो सहज सफलता का अधार बावा से जो द्रन संकल्ब करते हो इसके खजाने को संकल्ब करो समझा क्या होगा कैसे होगा नहीं होगा और सहज होगा होगा और बहुत असानी से होगा बहुत इजीली होगा संकल्प की हलचल है तो बहस अफलता को हलचल में ले आएगी अच्छा चारों और के सदा उत्सब मनाने वाले सदा उमंग उत्सा से उड़ने वाले सदा संपूर प्रतिग्या के पात्र अधिकारी आत्माएं सदा संभब को सहज संभब करने वाले सदा हर प्रकार की परिक्षा को कमजोर कर प्रतिग्या को पावरफुल बनाने वाले सदा बाप के प्यार के रिटर्न में कुछ भी तयाग करने की हिमत वाले ऐसे तिरमूर्ती शिप बाप के जनम साथी ब्रामन आत्माओं को अलोकिक जनम दिन की याद प्यार और मुबारक बाप दादा की विशेश श्रेष्ट आत्माओं को नमस्ते हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को हम सभी बच्चों की तरब से शिप जयंती की मुबारक और नमस्ते बरदान है आज की मुरली से ज्यान गुड और शक्तियों रूपी खजाने द्वारा संपनता का अनवब करने वाले संपत्ति बानभव। जिन बच्चों के पास ग्यान गुण और शक्तियों का खजाना हैं बेसदा संपन अथात संतुस्त रहते हैं। उनके पास अप्राप्ति का नाम निशान नहीं रहता। हद के इच्छाओं की अविद्या हो जाती हैं। वह दाता होते हैं। उनके पास हद की इच्छा बाप्राप्ति की उत्पत्ति नहीं होती। वह कभी मांगने वाले नहीं मंगता नहीं बन सकते। ऐसे सदा संपन और सं पती बान कहा जाता है स्लोगन है आज category से बावा आज कल हम सब बच्छे को अपने स्नेहे में स्माने की बात करते हैं महबबत में सदा alleen रहो बावा के प्रेल्मेंद मीं सदा लव्लीण रहो तो महनत कानुभब नहीं होगा बावा को भी तरस बचता है अपने बच्चों को मेनत करते बाबा योग नहीं लगता बाबा अपने को आत्मा नहीं समझ पाते तो बाबा क्या कहता है महबत में लब ली नो बहुत प्यार से इस नहीं से बाबा को याद करो इस नहीं ही याद है तो मेनत का अनुभव नहीं होगा अच्छा आज के लिए सूचना है आज अंतर राष्टिय योग दिवस का तीसरा संडे है तीसरा अभिवार है साम को साड़े छेस से साड़े साथ बजे तक सभी भाई भेन योग अभ्यास में सर्व आत्माओं के प्रती यही शुभाबना रखें कि सर्व आत्माओं का कल्याण हो सर्व आत्माओं सत मार्ग पर चल कर परमातम भरसे का अधिकार प्राप्त करें मैं बाप समान सर्व आत्माओं को मुक्ती जीवन मुक्ती का बरदान देने वाली आत्मा हूँ मैं बाप समान सर्वात्माओं को मुक्ती जीवन मुक्ती का बरदान देने वाली आत्मा हूँ अच्छा, ओम, शांती